सब्सक्राइब कीज़े इट्स इंक्रेडिबी फॉर यो चैनल को और बेल आइकन को दबाईए चैनल के लिए इस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों स्वागे थे आपका चैनल की एक नई वीडियो में आपने इनियन एरलाइस की फ्लाइट 814 की हाइजेकिंग के बारे में शायद सुना होगा क्योंकि आज से 19 साल पहले इस फ्लाइट को हाइजेक करके मौलाना मसूद अजहर को रिहा करवाया गया था जी हाँ वही आतंगवादी जिसने रिहा होने के बाद फिर भारत और कई देशों में बड़े आतंगी हमले किये लेकिन शायद आप नहीं जानते होंगे कि उस समय असल में क्या हुआ था कैसे ये हाईजेक हुआ और क्यों कुछ गंतों की फ्लाइट 8 दिन की फ्लाइट बन गई तो इस वीडियो को देखते रहिए और आज इस वीडियो में मैं आपको एक एक जीज़ बताओंगा कि आखिरकार ये प्लेइज कैसे हाईजेक हुआ क्या इसे हाइजेक होने से बचाया जा सकता था क्या हाइजेक होने के बाद भी भारत से कुछ गलतिया हुई जिसकी वजह से इस प्लेन पर काबू नहीं पाया जा सका तो हेलो दोस्तों मेरा नाम है दीपक आप देख रहे हैं It's Incredible for You तो चलिए शुरू करते हैं 1999 क्रिस्मस से एक दिन पहरे 24 दिसंबर नेपाल के कातमान्डू का 31 इंटरनाशनल हवाई एड़्ड़ इंडियन एरलाइन्स के फ्लाइट 814 को शाम 4 बजे के बाद उडान भरनी थी इसका रूट एकदम तय और छोटा था इससे 31 इंटरनाशनल एरपोर्ट से एक घंटे 20 मिलट में दिल्ली के इंडरा गांधी इंटरनाशनल एरपोर्ट पहुँचना था शाम 4 बजे फ्लाइट के उड़ने की लगभग सारी तयारिया पूरी हो चुकी थी कौकपिट में कैपटन देवी शरन, को पाइलेट सिंग और फ्लाइट इंजीनियर जा गया उड़ान से पहले की लगभग सारी तयारिया पूरी कर चुके थे विमान में 176 यात्री थे जिसमें से ज्यादा तर नेपाल में छुटियां बिदा कर लौट रहे थे क्योंकि एक ही हपते में नया साल और नई सदी आने वाली थी लेकिन किसी को नहीं पता था कि ये फ्लाइट उनकी जिन्देगी की सबसे धरावनी गठना साबित होगी और उनमें से सारे यात्री अपनी मंजिल तक जिन्दा नहीं पहुँचेंगे कुछ ही समय में IC814 को टेक ओफ के पर्मेशन मिल गई और IC814 चार बजे के कुछ बाद त्रिभुवन इंटरनाशनल एरपोर्ट से रवाना हुई प्लेन को टेक ओफ हुई कुछ ही देर हुई थी जब प्लेन नेपाल की वायू सीमा से निकल कर भारत की वायू सीमा में आ गया और सारा कंट्रोल भारतिय एर ट्राफिक कंट्रोल को हैंड़ोवर कर दिया गया प्लेन में उस समय ड्रिंक सर्विस की जा रही थी जब चीप स्टीवर्ड अनिल शर्मा पाइलर्स को कौफी देने कौकपिट में पहुँचे लेकिन जैसे ही वो बाहर निकले एक बंदूग धारी ने उन पर बंदूग दान दी उन्होंने ये बात पाइलर्स को बताने के लिए जैसे ही कौकपिट का दरवाजा खोला उस बंदूग धारी ने उनको धक्का मार कर वो खुद कौकपिट में घुच गया और कैप्टन के सर पर बंदूग रगदी अब तक सब समझ चुके थे कि प्लेइन हाई जैक हो चुका है लेकिन इसमें अकेला वो ही बंदूग धारी नहीं था बलकि चार और लोग थे जिन्होंने प्लेइन पर पूरी तरह से कबजा कर लिया उस आतंगवादी ने कैप्टन से बोला कि प्लेइन को पश्चिम की तरफ मोड़ दो वो प्लेइन को पाकिस्तान में लाहॉर ले जाना चाहते थे तकिन कैप्टन शरण ने उन्हें बताया कि प्लेइन को लाहॉर ले जाने तक का इंधन प्लेइन में नहीं है उसने पूछा कि प्लेन में कितना इंधन है तो इस पर कैप्टन ने बोला कि दिल्ली तक का हाईजेकर ने कहा कि अगर दिल्ली नहीं उतरे तो कहा जा सकते हैं तो कैप्टन ने थोड़ा सोचा और बोला कि बंबई या एहमदाबाद जा सकते हैं जिस पर उस हाईजेकर ने बोला कि बंबई के मुकाबले लाहर ज्यादा पास है तो वहां क्यों नहीं जा सकते असल में कैप्टेन शरण भारतिये सीमा को नहीं छोड़ना चाते थे भारत में रात हो चुकी थी IC814 अब भी अपनी मंजिल से मीलो दूर पश्चिम में उड़ता जा रहा था इसी बीच कैप्टेन शरण ने अबहरन करताओं की नजरों से बच कर एक एमरजेंसी ट्रांसपॉंडर दबा दिया जिससे भारतिये एर ट्रैफिक कंट्रोल समझ गया कि IC814 हाईजेक हो चुका है ये बात जल्द ही भारतिये मीलिया तक पहुँच गई वहां रात में आस्मान में प्लेन के अंदर कैप्टेन और आतंग वादियों के बीच अजीब कश्मकर चल रही थी हाईजेकर्स किसी भी हालत में पाकिस्तान के लाहौर से पहले उतरने को तैयार नहीं थे वहीं कैप्टेन भारतिये वायू सीमा को नहीं छोड़ना चाहते थे क्योंकि 6 महिने पहले ही पाकिस्तान से कारगिल का युद्ध हुआ था जिसके गाओ अब भी ता जा थे इसी बीच खबर आई कि पाकिस्तान ने अपनी वायू सीमा बंद कर दी है वहीं दूसरी और प्लेन में आठ पुरुष यात्रियें को उनकी सीटों से उठाकर एक्जिक्यूटिव केबन में ले जाया गया और वहां उन्हें बान दिया गया जिसमें 27 साल के रुपिन का तियार हुई थे जिनकी अपनी पतनी रचना से कुछ ही महीने पहले शादी हुई थी और वे नेपाल घूम कर वापस आ रहे थे कॉक्पिट में कैप्टन ने प्लेन की रफ़तार 40% तक कम कर दी ताकि अगर वो प्लेन को दिल ली या एहमदाबाद उतार पाएं कि अगर हमने विमान अमरिच सर में नहीं उतारा तो विमान क्रैश हो जाएगा क्योंकि इसमें बिल्कुल इंधन नहीं है ये सुनकर वो सभी हाईजरकर से खटा हुए और कुछ बातशीत के बाद उन्होंने इस गैरेंटी पर विमान को उतारने की इजाज़त दे दी कि इसे उतरते ही इंधन मिल जाएगा आखिर कार कैप्टेन की चाल काम कर गई और अब विमान अमरिच सर एरपोर्ट की तरफ बढ़ने लगा था कुछ ही देर में प्लेन अमरिच सर एरपोर्ट पर लैंड हुआ और कैप्टेन को लगा कि शायद अब भारती सुरक्षाबर्ट ये हाईजैकिंग का नाटक खत्म कर देगा तब ही दिल्ली में अटल बिहारी वाजपई जी की सरकार ने अमरिच सर पुलिस को प्लेन में घुचने से मना कर दिया वो चाहते थे कि फुल ट्रेंड कमांडोस या एनसजी इस ओपरेशन को पूरा करे ताकि यातरियों को हाईजैकर्स कोई नुकसान ना पहुचा सके जब अमरिच सर पुलिस को ये सूचना मिली कि दिल्ली से एनसजी आ रही है तो उन्होंने उनका इंतजार करना शुरू किया और फ्यूल के टैंकर को भेजने में देरी की ताकि समय कटता रहे लेकिन जब प्लेन को खड़े आधे गंटे से भी ज्यादा समय हो गया हाईजेकर पीछे गया और एक्जेक्टिव केविन में बंधे रुपिन कत्याल के चाती पर तेज छुरी से कई अटेम्ट कर दी जब कैप्टन को ये पता चला कि हाईजेकर्स लोगों को मारने लगे हैं और भारत की तरफ से कोई मदद नहीं मिल रही तो आखिरकार उन्हें उडान भरनी ही पड़ी भारत ने हाथ में आया एक इतना सुनहरा मौका इतनी आसानी से गवा दिया जहां एक-एक सेकिंड कीमती होता है वहाँ पर दिल्ली से अमरिट सर एनेसजी को भेजने की ये जेद किसी बचकानी हरकत से कम नहीं थी अगर उन्हें ऐसा लगता था कि अमरिट सर पुलिस को इस प्लेन में कबजा करने में मुश्किल होगी तो वो शार्प शूटर्स की मदद से प्लेन के टायर्स को उड़ा सकते थे ताकि अगर हाईजेकर्स चाहें भी तब भी प्लेन ओड़ना सके लेकिन ऐसा नहीं किया गया पता नहीं क्यों लेकिन इस बचकानी हरकत की वजह से IC814 अब फिट से भारत की सीमा से बाहर जा चुका था और इस पर कंट्रोल करना अब उत्रा ही मुश्किल हो गया था पाकिस्तान सरकार ने उस समय अपनी वायू सीमा बंद कर रखी थी इसलिए उन्होंने प्लेन को मार गिरानी की धमकी दे डाली लेकिन जब उसका कोई असर नहीं हुआ और प्लेन लाहोर की तरफ बढ़ता रहा तो एरपोर्ट अथोर्टीज ने नेविकेशन के सारे तरीके बंद कर दिये और रन्वे की लगभख सारी लाइट्स भी बंद कर डाली अब कैप्टेन को अपने प्लेन की रिजर्व लाइट्स ओन करने पड़ी फ्यूर लगभख खत्म हो रहा था और पाइलेट को कोई डिसिजन लेना ही था इसलिए उन्होंने नीचे कुछ जगमगाती लाइट्स देखी उन्हें नहीं पता था कि रन्वे को बंद कर दिया गया है और उन्हें लगा कि ये शायद रन्वे है और वो उसी तरफ लैंडिंग के लिए बढ़ने लगे लेकिन जब वो थोड़ा नीचे आये तो उन्हें पता चला कि उन्होंने बहुत बड़ी गलती कर दिया क्योंकि जिन लायर्स को वो रन्वे समझ कर नीचे आये थे वो असल में हाईवे पर चल रहे ट्रैफिक की लैड्स थी प्लेन इतना नीचे आ चुका था कि अगर जल्द ही इसे लैंड नहीं किया जाता तो पूरी संभावना थी कि 814 क्रैश लैंड कर जाए जब पाकिस्तान एरपोर्ट अथारजी को इस बारे में पता चला तो उन्हें लगा कि पाइलट्स के पास कोई रास्ता नहीं है इसलिए उन्होंने उन्हें नैविगेट करना शुरू किया और रन्वे को उनके लिए खोल दिया रन्वे पर लैंड होते ही फ्यूल के खत्म होनी की वजह से प्लेन का दाहिना इंजन खप हो गया प्लेन अब दूसरी बार लाहौर में लैंड कर रहा था लेकिन ये पड़ाव भी कुछ ही देर का था वहां प्लेन में रुपिन कत्याल और कुछ लोगों के सरीर से बहुत खुन बह रहा था और कैप्टन ने पाकिस्तानी अधिकारियों से अनरोध किया कि कुछ घायर यात्रियों, महिलाओं और बच्चों को इस एरपोर्ट पर उतार दे ताकि इन्हें जल्द से जल्द चिकित्सा मिल सके लेकिन पाकिस्तानी अधिकारी किसी भी हालत में किसी यात्री को उतारने को तयार नहीं थे उन्होंने कहा कि तुम्हें इंधन चाहिए और हम तुम्हें इंधन देंगे लेकिन किसी भी यात्री को तुम यहां नहीं उतार सकते क्योंकि हम किसी भी हालत में इसमें शामिल नहीं होना चाहते कैर अजीब सी बात है कि जिस आतंगवादी को उस समय उतारने के लिए प्लेन को हाईजैक किया गया था वो ही आतंकी आज पाकिस्तान में खुलियाम गूंता है लेकिन अब उन्हें नहीं लगता कि उन्हें इस पर कारिवाही करनी चाहिए लाहौर में कुछ ही देर में प्लेइन को इंधन मिल गया और प्लेइन फिर से किसी अंजानी मंजिल की उड़ान पर उड़ पड़ा वहीं भारत में ये अफवाह फैल गई कि प्लेइन के कुछ ही यात्रियों को हैजेकर्स ने मार दिया है जिसकी वजह से सरकार पर दबाव और बढ़ गया वहाँ प्लेइन में हाइजेकर्स ने कैप्टेन को प्लेइन को अफगानिस्तान में काबुल ले जाने को बोला लेकिन रात में प्लेइन को काबुल में उतारने की कोई सुविधार नहीं थे इसलिए हाईजेगर्स के कहनी पर प्लेन को दुबाई की तरफ मोडा गया इसी बीच रुबिन कतियाल के गाउ से बहुत खुन बह चुका था और रात में किसी समय उनकी मृत्ति हो गई उनकी पत्नी रचना को अभी भी नहीं पता था कि रुबिन कतियाल के उपर चाकों से हमला किया गया है और उनकी मृत्ति हो गई है रात लगभग खत्म होने वारी थी जब आई C814 दुबाई एरपोर्ट पर पहुंचा भारत ने UAE के अधिकारियों से बात करी और उन्हें ये समझाने की कोशिश की कि वो कमांडो ऑपरेशन की इजादत देते और जब तक भारत वहां कमांडो भेजता है तब तक किसी हालत में प्लेइन को वहां रोके रखे लेकिन UAE के अधिकारियों ने इसके लिए मना कर दिया लेकिन उन्होंने हाईजेकर्स को बोला कि वो प्लेइन को इंधन तब ही देंगे जब वो घायल और कुछ यात्रियों को दुबई एयरपोर्ट पर उतार दे हाईजेकर्स इस बात के लिए राजी हो गए दुबई एयरपोर्ट पर कुछ घायल यात्रियों और रुपिन कत्याल के शव को उतार दिया गया प्रशी की बात नहीं थी पिछले 18 घंटों से विमान हाईजेकर्स के कबजे में था इतनी लंबी उडान होनी की वजह से यात्री विमान में सोय हुए थे लेकिन जब उनकी आप खुली तो उन्हें पता चला कि विमान अफगानिस्तान में गंधार उतर गया है उस समय अफगानिस्तान में आतंगवादी संगठन तालिबान का कबजा था वो उस समय उसामा बिन लादेन का भी गड़ हुआ करता था दुबई में छुड़ाये गए यात्रीयों से जानकारी लेकर भारत की इंकलिजस एजेंसीज ने पता लगा लिया था कि उनका सामना प्रशिक्षित विदाई नातंगवादियों से है लेकिन आखिर क्यों उन्होंने इस प्लेन को हाईजेक किया ये अब भी एक राज था वहीं दूसरी ओर भारत में रुपिन कत्याल के अंतिम संसकार में सैकड़ों लोग खटा हुए और भारत के उपर इसको सुलजाने के दबाव और भी बढ़ने लगा था लेकिन प्रधान मंतर वाजबे अब भी जुगने को तयार नहीं थे भारत उस समय तालिबान को मानिता नहीं देता था और खुलकर उसका विरोध करता था लेकिन इस संकट को सुलजाने के लिए उसके सांथ बाचीत करना जरूरी था इसलिए भारत ने वारताकारों की एक टीम बना कर चार दिन बाद यानि की 27 दिसंबर को अफगानिस्तान भीजी इस टीम के सांथ कमांडोस को भी छुप कर ऑपरेशन के लिए भीजा गया था लेकिन अफगानिस्तान में उतरते ही तालिबान लडाकों ने प्लेन को घेर लिया जिसके वजह से कमांडोस का एकदम से IC814 पर जपटना मश्किल हो गया और आखिरकार बाचीत ही शुरू करनी पड़ी मुख्य आतिंकी ने बाचीत में बोला कि हमें मौलाना दे दो हम उसके मामने में कोई सौधा बाजी नहीं करेंगे आखिरकार बात साफ हुई प्रेन को हाईजैक मौलाना मसूध अजहर को छुड़वाने के लिए किया गया था उस समय मसूध अजहर कश्मीर घाटी में हमले के लिए जिमदार हरकते मुझाहितीन का सेक्रेटरी जनरल था इससे पहले भी मसूध अजहर को छुड़ाने की दो बार कोशिशें की जा चुछी जिसमें एक बार विदेशी परियाटकों को अगवा करके उन्हें मार दिया गया था और एक बार जेल तोड़ने की कोशिश की गई थी जिसमें एकातन की मारा गया था मसूत अजहर की रिहाई उन हाईजेकर्स की पहली मांग थी जिनके साथ वो 35 और लोगों की रिहाई और 20 करोड अमेरिकी डॉलर्स भी चाहते थे लेकिन इसी बीच तालिबान ने दखल देकर सब को चौका दिया जब उसने कहा की हाईजेकर्स उन कुछ लोगों की रिहाई और 20 करोड अमेरिकी डॉलर्स के मांग छोड़ दें क्योंकि ये इसलाम के खिलाफ है खेर मुझे इस बात पर अब भी हसी आ रही है कि लोगों की जान लेने वाले आतंकी इसलाम की बात कर रहे है कैर मैं मुस्लिम तो नहीं हूँ लेकिन इतना जरूर जानता हूँ कि खुद को मुस्लिम कहने वाले ये आतंकवादी अगर सच में ये जानते कि इसलाम क्या सिखाता है तो इस दुनिया में कोई भी व्यक्ति आतंकी नहीं होता भारत को आखिरकार अपने लोगों की जान बचानी थी इसलिए भारत को उनके बातों को मानना पड़ा और आठवे दिन भारत और तालिबान के बीच समझाता हुआ जिसमें तीन आतंकवादियों को रहा किया गया उस समय छोड़े जाने वारी तीन आतंकी थे मौलाना मसूद अजहर जो की कश्मीर घाली में हमला करवाता था और हरकत मुझाहिदीन का सेक्रेटरी जनरल था दूसरा आतंकी था उमर शेक ये लंडन से पढ़ा ही कर चुका था और ये आतंकी मौलाना मसूद अजहर का कट्टर चेला था तीसरा आतंकी था मुस्ताग एहमद जर्गर उस समय अलुमर मुजाहिदीन का कमांडर था प्रधान मंतरी वाजपेई ने आखिरकार तालिबान की बात मानी और उन तीन आतंगवादियों को दिल्ली लाया गया और फिर विमान से उन्हें कंधार ले जाया गया थोड़ी ही देर में वो तीनों आतंगवादी तालिबान के संरक्षन में कंधार से खोलेयाम रवाना हो गये और IC814 अब भारतिये सुरक्षा कर्मियों के हातों में था अखिरकार आठ दिनों बाद नए साल से ठीक एक दिन पहले उन बंधक यात्रियों को सुरक्षित बचा लिया गया और एक को छोड़कर सारे यात desapare सुरक्षित दिल्ली एरपूर्ट पहुँश गये दिल्ली एरपोर्ट पर भारत की जंता ने उनका सांदार्श स्वागत किया और ये जश्न अगली सदी की सुबह तक चलता रहा लेकिन एक चीज जो सब को सता रही थी वो ये कि क्या भारत ने उन तीन आतंगवादियों को छोड़ कर कोई बहुत बड़ी गलती तो नहीं कर दी मौलाना मसूद अजहर जल्द ही पाकिस्तान लोड़ गया और कुछ ही सालों में उसने आतंगवादि संगठन जैशे मुहम्मद बना दिया जैशे मुहम्मद पर भारतिय संसत के साथ साथ कई बड़े हमलों को अंजाम देने का आरोप है उमर शेख को एक अंतराश्रिय पत्रकार के कतल में शामिल पाया गया और इसलिए उसे फासी की सजा सुनाई गई और तीसरा आतंग की मुस्ताव एहमद जरगर पाकिस्तान ओकिपाइट कश्मीर में रहता है और ऐसा पताया जाता है कि वो फिर से आतंग की संगठल अलुमर मुझाहिद दीन को खड़ा करने में लगा है अब ये बात साफ है कि वो पाँचों हाईजेकर्स पाकिस्तानी नागरिक थे जिनमें मुख्य हाईजेकर मौलाना मसूद अजहर का छोटा भाई था भारत ने कई बार पाकिस्तान से अपचारिक अनरोध किये हैं कि उन पर कारिवाही की जाए लेकिन पाकिस्तान की तरफ से अभी तक भी कोई आक्शन नहीं हुआ है ये तो अब भी नहीं पता चला कि वो उस समय प्लेन में हत्यार कैसे लेकर के गई लेकिन उस समय के बाद 31 इंटरनेशनल एरपोर्ट पर सुरक्षा को बहुत कड़ा कर दिया गया आपको क्या लगता है कि क्या उस समय भारत सरकार ने उन आतंगवादियों को छोड़ कर सही किया क्या उस समय कुछ और किया जा सकता था अपनी राय मुझे कमें सेक्शन में जरूर बताईएगा उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें अपने दोस्तियों के साथ शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए आए हैं झाल पर आपको वीडियो पसंद आई हैं